Hi everyone, welcome back to this channel. मेरा नाम है Kritika and this is O2IAS Academy. तो आगे बढ़ रहे हैं हम अपनी ड्रॉ सीरीज़ के साथ में। जो लोग नए हैं, हम लोग यहाँ पर आप लोगों के लिए डेली रिवीजन एंड वर्क जो स्पेशली आने वाले एचएस में और एनटी का एग्ज़ाम देने वाले हैं, ये उन लोगों को बेनिफिट करेगी। इसमें आपका जीएस चल रहा है, current affairs हैं और मैं आपकी हेल्प कर रही हूँ himachal pradesh के जीके के साथ में और current affairs के साथ में। तो यहाँ पर हम एक साल के current affairs डिस्कस कर रहे हैं कैटेगरी वाइज। इससे पहले मैंने जो वीडियोस की थी उसमें हमने देखा कि हिमाचल के आ, को कौन कौन से रैंकिंग मिली है डिफरेंट इंडेक्सेस में, रिपोर्ट्स में, उसके अलावा कौन कौन से अवार्ड्स हिमाचल को मिले हैं। सो, उनको हमने देखा। आज हम people and places in news करने वाले हैं इसका फर्स्ट पार्ट, क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन इस तरीके के HPPSC पूछ लेता है जो कि न्यूज़ में हो। कोई वियर्ड सी एक वैली का नाम होगा जो आपने कभी नहीं सुना, तो वो सिर्फ उसका एक छोटा सा मेंशन किसी न्यूज़ में किया गया होगा, इसी के लिए ये यहाँ पर इम्पॉर्टेंट है। तो इन लेक्चर्स के पीडीएफ्स जो हैं वो आपको हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पर मिलते हैं ताकि आप उसको बाद में उसका हेल्प ले सकें। इसके अलावा एचएस की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो फाउंडेशन कोर्स और एचएस की प्रीलिम सीरीज़ भी, प्रीलिम्स की टेस्ट सीरीज़ भी अवेलेबल है, उसको भी आप एक बार चेक कर सकते हैं। ये जो पीडीएफ है ये आपको HAS Prelims का कोर्स बना मिलेगा ऐप में। उसके कंटेंट सेक्शन में जब आप जाएंगे तो वहाँ पर फ्री रिसोर्सेज नाम का एक फोल्डर रहेगा और वहीं पर आपके सारे पीडीएफ्स रहेंगे ताकि आप बाद में इसको रिवाइज कर सकें। तो एक साल के current affairs की जो मैं बात कर रही हूँ, अवार्ड्स, रैंक, इंडेक्स हमने कर लिया और people, places and news in अब हम आज करने वाले हैं। तो सबसे पहली बात कि आपने इसकी एक लिस्ट बना लेनी है। हो सके तो जैसे बुक्स हो गई तो उनकी लिस्ट, कौन-कौन सी बुक्स किस किस ने लिखी हैं, उसके अलावा कौन से प्लेसेस कहाँ कहाँ पर हैं। तो ये लिस्ट जो है हमेशा आपके सामने होनी चाहिए because repetition जो है कुछ इसी तरीके से रहेगा। आज का जो लेक्चर है ये प्री जो है उससे ओरिएंटेड ज़्यादा है रादर देन मेंस, इसमें प्री के ही आपके न्यूज़ हमने कवर किए हैं। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहली जो न्यूज़ है वो है राम कुमार जोशी। इनका नाम भी है राम और ये एक मिनिएचर राइटर हैं, यानी कि ये इस तरीके की पेंटिंग्स बनाते हैं, मिनिएचर पेंटिंग्स बनाते हैं किसी वर्ड से। तो इन्होंने ये यहाँ पर राम शब्द से क्या किया, दो मिनिएचर स्केचेस बनाए हैं। एक है आपका नेताजी सुभाष चंद्र बोस और एक लाल बहादुर शास्त्री का। तो ये हैं, ये कहाँ से बिलोंग करते हैं, तो ये आपके ऊना से यहाँ पर बिलोंग करते हैं। ऊना में भी एक झकेरा नाम का विलेज है, वहाँ से ये हैं। तो अगेन मिनिएचर राइटर है राम कुमार जोशी। राम शब्द से इन्होंने अगेन इन दोनों के नाम आपको याद होने चाहिए, लाल बहादुर शास्त्री बनाए और कौन से बनाए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस।
नेक्स्ट आते हैं हमारे भाई हिरदाराम। अभी इनका जो मेंशन है वो पिछले साल में बहुत बार हुआ है। इनके नाम पर सेमिनार्स किए गए हैं, इनकी जो एनिवर्सरी थी उसके ऊपर इनको श्रद्धांजलि दी गई है। उसके अलावा इनका जो स्टैचू है वो भी मंडी में इंस्टॉल किया गया। तो सबसे पहले तो आपको इनके बारे में क्या पता होना चाहिए कि ये फ्रीडम फाइटर हैं और कहाँ से बिलोंग करते हैं, ये मंडी से बिलोंग करते हैं। तो ये इनके स्टैचू की जो है यहाँ पर बात की जा रही थी। अगेन इनकी थोड़ा सा हमें हिस्ट्री के बारे में आइडिया होना चाहिए। इनका जन्म कहाँ पर हुआ था? तो that was, uh, मंडी में नवंबर 28, 1885। उसके बाद में ये कांटेक्ट में आए स्वामी कृष्णानंद से और, uh, जो है ये रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ में इन्होंने पार्टिसिपेट करना शुरू किया। उसी के बाद में इनको लाहौर बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी केस में भी अक्यूज़ किया गया था। अगेन यहाँ पर स्टेटमेंट आपकी चेंज की जा सकती है। बहुत सारे, अ, कॉन्स्पिरेसीज थी ब्रिटिश एरा में, तो वहाँ पर यहाँ पर किसी और का नाम डाल दिया जा सकता है। आपको याद रखना है लाहौर बॉम्बे, अ, बॉम्ब कॉन्स्पिरेसी केस से। अगेन गदर पार्टी के ये, अ, यहाँ पर मेंबर्स जो थे वो इसमें कॉन्विक्ट हुए थे, जिनमें से भाई हिरदाराम भी एक थे। तो ये हमारे फ्रीडम फाइटर हैं। अगेन HPPSC क्या करता है, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस डालता है। स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन में दो तीन स्टेटमेंट्स जो है भाई हिरदाराम के बारे में लिखे होंगे और पूछा होगा which one of these is the correct one. Next time मैं आपको क्वेश्चंस देने वाली हूँ so that you know better कि किस तरीके से क्वेश्चन को करना है, राइट। तो चलिए आगे शुरू करते हैं। यहाँ पर है आपका English version of Shanta Kumar's autobiography. Again Shanta Kumar ji जो है बहुत एक प्रोमिनेंट पर्सनालिटी हैं। उनकी किताब का नाम था निज पद का अविचल पंथी। इसी को इंग्लिश में भी ट्रांसलेट किया गया है जिसका नाम है लिविंग माई कन्विक्शंस। तो अगेन इसके अगर डायरेक्टली पूछ लिया जाए या फिर कोई मैचिंग में क्वेश्चन जैसा HPPSC का ट्रेंड हमें देखने को मिल रहा है, तो शांता कुमार की किताब का नाम क्या हुआ, लिविंग माई कन्विक्शंस। नेक्स्ट आ गया हमारा ब्रीड कंजर्वेशन अवार्ड दिया गया 2021 को। पालमपुर के एक गोट ब्रीडर हैं जिनका नाम है नंदू राम, उनको ये दिया गया। अगेन जैसा इसका नाम है ब्रीड कंजर्वेशन, यानी कि वो एक स्पेसिफिक ब्रीड की जो कि है गद्दी गोट ब्रीड, उसको क्या कर रहे हैं यहाँ पर कंजर्व कर रहे हैं। और ये दिया है आपका किसने, national bureau of animal genetic resources. तो सबसे पहले अगर हम गद्दी गोट ब्रीड की बात करते हैं, यहाँ पर नाम आपको याद रखने हैं, और गद्दी गोट ब्रीड की अगर हम बात करें तो इसको वाइट हिमालयन गोट भी कहा जाता है। ये वाली क्यूट है ना, तो ये वाली है। डिफरेंट से फीचर्स रहते हैं, जैसे हम कन्वेक्स नोज की बात करते हैं, ड्रूपिंग ईयर्स हैं, लॉन्ग हॉर्न्स हैं, तो हिमालयन जो है इसके थोड़े फीचर्स हमें यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो अगेन नाम किसके बेसिस पे अपना लेती है, तो that is Gaddi tribe. Gaddi shepherd जो हैं वो पेस्टोरल यहाँ पर थे और जो है अपने भेड़ बकरियाँ जो है चराया करते थे, चराते हैं अभी भी बहुत सारे शेफर्ड्स हैं।
और ये जो गोट है ये माइग्रेटरी प्रोडक्शन सिस्टम यानी कि माइग्रेट करने में इसको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, अच्छे से वहाँ पर ये अपना मैनेज करती है। और अच्छे इसके जो जेनेटिक्स हैं बेसिकली ये आपके एनिमल जेनेटिक रिसोर्सेज ने दिया है, इसी को बचाने के लिए यहाँ पर नंदू राम जी को ये अवार्ड दिया गया। नेक्स्ट हमारा जो न्यूज़ है या फिर पर्सन इन न्यूज़ थे, उनका नाम है डॉक्टर देव कन्या ठाकुर। उन्होंने एक किताब लिखी, उसका नाम है मलाना क्रीम। अभी मेंस में आपका अलग से ड्रग अब्यूज़ सेक्शन डाला जाता है, ड्रग मेनेस डाला जाता है। तो हम क्या देखते हैं, हिमाचल में ड्रग अब्यूज़ काफ़ी ज़्यादा होता है। इसी का मेंशन अलग अलग तरीके से किया जाता है। इसके ऊपर मेंस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि क्या इसके लिए गवर्नमेंट कर रही है, और इसी के ऊपर बहुत सारी किताबें भी आती हैं। अगेन इस किताब में उस ड्रग एडिक्शन, ड्रग अब्यूज़ के बारे में अवेयर करने की बात की गई है स्टूडेंट्स को, लोकल्स को, या फिर जो अंडर एज अभी आपके बच्चे हैं जो धीरे धीरे इन सब चीज़ों के कांटेक्ट में आ रहे हैं। क्यों? क्योंकि हम नहीं चाहते कि जो आपका उड़ता पंजाब है वो उड़ता हिमाचल की तरफ शिफ्ट हो जाए, है ना। तो हम क्या करते हैं, ऐसी चीज़ों के बारे में अवेयरनेस फैलाते हैं। उसी के लिए एक जो आपकी बुक है वो लिखी गई है मलाना क्रीम। किसने लिखी है? देव कन्या ठाकुर ने। तो नेक्स्ट जो हमारी पर्सनालिटी न्यूज़ में है उनका नाम है मेजर सोमनाथ शर्मा। अब ये हमारी कंट्री के सबसे पहले परमवीर चक्र अवार्डी थे। परमवीर चक्र क्या है? तो हाईएस्ट गैलेंट्री अवार्ड ये दिया जाता है हमारी कंट्री में, और सबसे पहला इनको मिला था। इनका ये न्यूज़ में क्यों था? क्योंकि जहाँ से ये हैं, धड़ विलेज है एक, हो सकता है मैं इसकी प्रोनाउंसिएशन गलत कर रही हूँ, आप लोग सही कर सकते हैं। तो वो कांगड़ा में है और वहाँ पर इनका स्टैचू बनाने के लिए पिछले तीस साल से मांग की जा रही है। तो अगर हम इनकी हिस्ट्री देखते हैं तो 1947 में ये शहीद हुए थे कश्मीर में बड़गाम विलेज में, और उसके बाद में इनको जो है पोस्ट ह्यूमसली क्या दिया गया, परमवीर चक्र यहाँ पर दिया गया। अगेन आपको याद रखना है, धड़ विलेज जो है वहाँ से ये बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट हमारे एक और फ्रीडम फाइटर न्यूज़ में थे जिनका नाम है अमीन चंद कालिया। इनको कॉमरेड साहब भी कहा जाता है। अब अगेन ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पॉइंट है कि कॉमरेड जो टाइटल है ये इनको महात्मा गांधी जी ने दिया था। तो बन जाएंगी ना इनके ऊपर तीन डायरेक्ट आपकी स्टेटमेंट्स के which of the following statements are correct about Amin Chand Kalia. उनको कॉमरेड साहब कहा जाता था, उनको नेहरू जी ने कॉमरेड का ये टाइटल दिया था। तो वो क्या हो जाएगा, वो इनकरेक्ट हो जाएगा, महात्मा गांधी ने दिया था। कहाँ से ये बिलोंग करते थे? तो भरेड़ी विलेज है हमीरपुर का, ये वहाँ से हैं। अगेन यहाँ पर क्या है, न्यूज़ में क्यों था ये? क्योंकि वहाँ पर जो गवर्नमेंट स्कूल है बेसिकली उसका नाम ये अमीन चंद कालिया के नाम पर जो विलेजर्स हैं वो चाहते हैं, और इसके ऊपर बेसिकली काम अभी किया जाएगा या फिर उसका नाम जो है चेंज किया जाएगा, इसी के लिए ये न्यूज़ में था।
नेक्स्ट आ गया हमारा ललिता वकील जी। तो ये हमारी ललिता वकील जी हैं, इनको क्या दिया गया? पद्मश्री दिया गया। किस लिए? For the preservation of Chamba rumal. अभी चंबा रुमाल जो है उसको ऑलरेडी जीआई टैग भी मिला हुआ है। इसका मतलब ये है कि वो कुछ यूनिकनेस रखता है और हमारा जो कल्चर है उसको प्रिजर्व करके रखता है बेसिकली। तो उसी ट्रेडिशनल आर्ट को बचाने के लिए यहाँ पर ललिता वकील जी जो हैं बहुत टाइम से अपना कंट्रीब्यूशन दे रही हैं। पिछले पचास साल इन्होंने उसके लिए यहाँ पर दिए हैं, इसी के लिए उनको पद्मश्री दिया गया। तो अब चंबा रुमाल की भी थोड़ी सी बात कर ही लेते हैं। तो इसको 2007 में जीआई टैग दिया गया। इसमें एक यूनिकनेस सबसे पहले क्या रहती है, इसमें एम्ब्रॉयडरी में एक वर्ड यूज़ किया जाता है, दैट इज दोरुका टांका, डबल सैटिन स्टिच, यानी कि ये जो एम्ब्रॉयडरी है इसके करने का अंदाज कुछ डिफरेंट है जो इसको यूनिक बनाता है। अभी कोई नई नई चीज़ नहीं है शुरू हुई है, बहुत टाइम से चंबा के रूलर्स जो हैं वो यहाँ पर इसको बनाया बनवाया करते थे और उनके अंडर जो है ये यहाँ पर क्या किया, फ्लरिश किया। इसकी जो थीम्स हैं वो इंपॉर्टेंट रहती हैं। इसमें अक्सर हमें माइथोलॉजी, अगेन जो लोकल डीटीज़ हैं, यानी कि आपके कृष्णा है, राम है, विष्णु है वो, लेकिन ज़्यादा क्या हमें देखने को मिला कि इसमें विष्णु, भगवान विष्णु और उनके अवतार जो हैं उनका ज़्यादा जो है इसमें उनको बनाया जाता है। अगेन चंबा की जो स्पेशलिटी है, जैसे अभी थोड़े टाइम पहले चंबा थाल को जीआई टैग मिलने की बात की जा रही थी, तो उसमें क्या था, उसमें भी अगेन विष्णु के अवतारों को पूजा जाता था। तो अगर आपको मेंस में आ जाए कभी लिखने के लिए, नहीं भी आता है और वहाँ पर चंबा का मेंशन किया गया है, तो आपने क्या करना है, वहाँ पे यूजुअली जो भगवान हैं उनका ही थीम में मेंशन किया जाता है, तो आप विष्णु और उनके अवतार उनका मेंशन कर सकते हैं। जेनेरिक से पॉइंट होते हैं, ये लिख देने होते हैं। नेक्स्ट आ गया एक और पद्मश्री जो है वो दिया गया विद्यानंद सारिक को। ये एक साहित्यकार हैं और इनके बारे में सबसे इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है कि ये 81 इयर्स के हैं और ये अभी भी काम कर रहे हैं सिरमौरी कल्चर को बचाने के लिए। ये आपके राजगढ़ से हैं और वहीं से ये बेसिकली सिरमौरी कल्चर जो वहाँ का, चाहे वो डांस फॉर्म हो चाहे वो कल्चर है, फोक कल्चर है, उसको बचाने के लिए यहाँ पर काम करते हैं। इन्होंने रविंद्रनाथ टैगोर की पोएम्स, 51 पोएम्स को यहाँ पर क्या किया है, ट्रांसलेट भी किया हुआ है और वो कहते हैं कि जब तक मैं जिंदा हूँ तब तक मैं इसमें सिरमौर के लिए यहाँ पर काम करूँगा। अगेन क्वेश्चन किस तरीके से पूछा जाएगा कि इनको पद्मश्री दिया गया, किस चीज़ के लिए दिया गया, for preserving the Sirmauri culture. तो वहाँ पर भी तीन चार आपके ऑप्शन होंगे, एक तो चंबा फॉर श्योर, एक चंबा रुमाल होगा, है ना, दूसरा आपका ये रहेगा। नेक्स्ट हमारा आता है महाराजा संसार चंद कला सम्मान दिया गया 2018 का, तो ये थोड़ा सा पीछे चल रहा है, इसका ध्यान रखना है। ये दिया गया, किसको दिया गया, दिनेश कुमारी को, चंबा रुमाल के लिए, जो इसी में अगेन इसी फील्ड में इसको प्रिजर्व करना है उसके कंट्रीब्यूशन के लिए। अब इनका जो नाम है वो ट्रिब्यून में एक जगह नरेश कुमारी लिखा गया, तो वहाँ से आपका क्वेश्चन गलत होने के चांसेस बन सकते हैं। अगेन यहाँ पे इनका नाम हमें देखने को मिल जाता है, दैट इज़ दिनेश कुमारी। इन्हों इनको और भी बहुत सारे अवार्ड्स मिले हैं, that is B R Ambedkar national award of 2017, national merit certificate award 2017। Again Chamba रुमाल के बारे में मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट आ गया हमारा प्लेसेस इन न्यूज़। तो प्लेस सबसे पहला आता है लग वैली। लग वैली कहाँ पर है आपकी? कुल्लू में। अगेन बहुत ही डेंस फॉरेस्ट है, ज़्यादा छुआ नहीं गया है, बहुत सारा टिम्बर हमें वहाँ पर मिलता है। तो अभी ये न्यूज़ में था आपका, क्यों है? क्योंकि इसको टूरिस्ट स्पॉट बनाना चाहते हैं। अभी इतनी खूबसूरत जगह है तो टूरिज्म तो हम लोग प्रमोट करना ही चाहते हैं। तो सबसे पहले याद रखना है, डायरेक्टली पूछ लिया जाएगा लग वैली कहाँ पर है, कुल्लू में है। जो यहाँ पर काम किया जाएगा वो नई राहें नई मंजिलें आपकी जो स्कीम है उसके अंतर्गत किया जाएगा। ये स्कीम क्या कहती है कि नई राहें, हमें रोड्स बनाने हैं, सबसे पहली चीज़ तो यही रहेगी। और उसके अलावा ये एक और चीज़ के लिए काफ़ी ज़्यादा फेमस है, सो that is कि यहाँ पर जो आपके केबल कार्स हैं, जो आपके ट्रॉलीज रहती हैं, उनका काफ़ी ज़्यादा अच्छा काम किया जाता है। मतलब उसको यहाँ पर इन्होंने अच्छे से लगा कर रखा है ताकि जो एनवायरनमेंट है वो आपका बचा रहे। तो places in news is Lug valley. Again ये आपकी नई राहें नई मंजिलें, तो इसके अंतर्गत काफ़ी टाइम से कोशिश की जा रही है कि जैसे हट्स हैं आपके, कैंप्स हैं, ट्रेल्स हैं, ये चीज़ें जो हैं वहाँ पर कंस्ट्रक्ट की जाएंगी। नेक्स्ट आपका प्लेस आ गया सैंज वैली, शेंशर वैली और शंघार वैली। तो अगेन जैसे 2020 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, बहुत ही लाइक मेंस में अलाइड में क्वेश्चन था I guess, कि इमला विमला वैली के फीचर्स बताइए। और ये जो वैली है इसका मेंशन जो है बलोखरा में भी नहीं किया गया। सो, इस तरीके से अब इसके देखो फीचर्स तो वैली के सेम ही रहेंगे, लेकिन एक चीज़ की इसकी जो लोकेशन है वो आपको पता होनी चाहिए। अब उसी तरीके से अगर आपको इसकी लोकेशन पता होती तो आप लिखते कि हाँ वैली के क्या फीचर्स रहते हैं, फर्टाइल होती है, जो बहुत तरीके की वहाँ पर चीज़ें उगाई जाती है, उसके आसपास में कोई इंपॉर्टेंट सेटलमेंट रहती है, लेकिन अगेन उसके लिए आपको इसकी लोकेशन पता होनी बहुत ज़रूरी है। तो फिर सैंज, शेंशर, शंगार ये कहाँ पर हैं? ये कुल्लू में हैं। और यहाँ पर क्या बात कर रहे हैं? रिलीजियस टूरिज्म। अगेन टूरिज्म को हम लोग प्रमोट यहाँ पर करना चाहते हैं। यहाँ पर एक टेम्पल है मनु ऋषि टेम्पल, वो रिलीजियस प्लेस है, इंपॉर्टेंट है। और एक टर्म का यूज़ किया गया यहाँ पर, काठकुनी। अगेन मेरी प्रोनाउंसिएशन गलत हो सकती है, लेकिन एज एन एस्पिरेंट आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि ये क्या है, ठीक है। काठकुनी एक ट्रेडिशनल स्ट्रक्चर है सो, ये कंस्ट्रक्शन टेक्निक है। अगेन ये जैसे हम लोग पढ़ते हैं पिरामिडिकल है कि आपका पगोड़ा स्टाइल का है, ये आर्की टेम्पल आर्किटेक्चर नहीं है, ये कंस्ट्रक्शन का एक मेथड है जिसमें क्या करते हैं आपके किस तरीके का स्टोन है, वुड है और जो मोटार है वो यूज़ किया जाता है, उसकी टेक्निक है, ठीक है। लेकिन ये सिर्फ आपके himachal pradesh यानी कि हिमालयन रीजन्स में, थोड़ा उत्तराखंड में इसको कुछ और कहते हैं, लेकिन हिमाचल में इसको काठकुनी कहते हैं। तो आपको इसके बारे में यहाँ पर नॉलेज होनी चाहिए। अगेन मनु ऋषि टेम्पल का, मनु ऋषि टेम्पल भी कहाँ पर हुआ? कुल्लू में हुआ। शंघार वैली जो है वो कहाँ पर है? कुल्लू में। नेक्स्ट आ गया हमारा तिब्बतियन म्यूजियम जो है इनॉग्रेट किया गया धर्मशाला में। <clears throat> अगेन हम जानते हैं कि धर्मशाला में तिब्बत की जो सरकार है वो यहाँ से चलाई जाती है, वो जो है एग्जाइल में, एग्जाइल यानी कि वास में जो है यहाँ पर रहते हैं, उनको आश्रय दिया गया था और यहीं से वो अपनी क्या चलाते हैं, सरकार चलाते हैं। अब अगेन तिब्बत की जो इम्पोर्टेंस है, उसका कल्चर है, डेमोक्रेसी की इम्पोर्टेंस हो गई, और फिर आपके हिस्टोरिकल, पॉलिटिकल, इंटरनेशनल इम्पोर्टेंस जो है उसको कहीं ना कहीं दिखाना ज़रूरी है। उसी के लिए यहाँ पर एक ये तिब्बतियन म्यूज़ियम बनाया गया। 2017 से इसको बनाने की बात की जा रही थी, तो फाइनली एक इंटरनेशनल अटेंशन को गेन करने के लिए बेसिकली इसको बना-, बनाया गया। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे आपके जो दलाई लामा हैं, जो उनके प्रीस्ट रहते हैं, उनका नाम है, उनका नाम आप मुझे बताएंगे। दलाई लामा तो एक टाइटल है ना, उनका असली नाम क्या है? Please do comment if you know, otherwise Google कीजिए, थोड़ा सा आइडिया हो जाएगा, ठीक है। तो उनकी जो टीचिंग्स हैं और जो लेगेसी है उसका भी यहाँ पर मेंशन किया गया है, वो भी इस म्यूजियम में इस तरीके से उसको डिपिक्ट किया गया है। नेक्स्ट हमारा आता है शिक्षा बलोरिया, एक जो बेटी है कांगड़ा की, ज्वाली जगह की, उन्होंने अंडर 20 एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप में ब्रोंज मेडल जीता। तो अगेन स्पोर्ट्स का जो सेक्शन है वो अलग से छोटा सा बना लेना है। मैंने आपको खेलो इंडिया गेम्स में भी बताया था कि कितने मेडल्स आए, कैसे कैसे आए, वो हमने अवार्ड्स एंड ऑनर्स में उसमें देख लिया था। तो स्पोर्ट्स का एक सेक्शन छोटा सा अलग बन-, बना लेना है हिमाचल के लिए, वो आपको हेल्प करेगा। तो अगेन ये आपके जो वर्ल्ड कप 2022 जूनियर होने वाला था उसमें भी ये पार्ट लेने वाली थी, लेकिन कोविड की वजह से अगेन उसको क्या कर दिया गया, बंद कर दिया गया या कैंसिल कर दिया गया। अगेन आपको सिर्फ इतना याद रखना है कि अंडर 20 एशियन फेंसिंग चैंपियनशिप में इन्होंने ब्रोंज मेडल जीता। ये है आपकी शिक्षा बलोरिया। नेक्स्ट हमारा न्यूज़ में, वैसे तो आर्किटेक्चर है लेकिन पढ़ लेंगे यहीं पे, विक्टोरिया ब्रिज। अभी ये न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि इसकी जो देखभाल है वो अच्छे से नहीं की जा रही, मेंटेनेंस का थोड़ा सा इशू है, लेकिन अब न्यूज़ में आ गया तो हमें पता होना चाहिए। विक्टोरिया ब्रिज, तो ये पुरानी मंडी को नई मंडी टाउन, जो नई मंडी है मंडी टाउन से यहाँ पर ये जोड़ता है। इसके पीछे लेकिन एक रिच हिस्ट्री है, जैसे कि ये किसने बनाया, क्यों बनाया? तो ये बात है आपकी 1877 की, जब दिल्ली दरबार बैठा उस वक्त आपके कुछ राजा जो थे वो ब्रिटिशर्स के फ्रेंड हुआ करते थे या उनके साथ में ठीक संबंध थे। तो लॉर्ड लाइटन ने चंबा के, मंडी के और आपके बिलासपुर के राजा को दिल्ली दरबार में बुलाया। जो चंबा के राजा थे वो थे उस वक्त राजा श्याम सिंह, मंडी के राजा विजय सेन और हरिचंद जो थे वो बिलासपुर में रूल किया करते थे। वो लोग गए, लेकिन जो विजय सेन हैं उन्होंने वहाँ पर कुछ मांग रखी। सो that was कि इस मोमेंट को कमेमोरेट करने के लिए क्या है, उनको एक लाख रुपए दिए जाएं ताकि वो विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज यहाँ पर बना सके। तो एक लाख रुपए उनको मिला और इस तरीके से ये विक्टोरिया सस्पेंशन ब्रिज यहाँ पर बनाया गया। नेक्स्ट हमारा न्यूज़ है आशाओं भरा सफ़र। एक किताब लिखी गई जिसको अभी इनॉग्रेट किया हमारे सीएम ने, वो लिखी आपके सुनील पाठक ने। अभी ये आपके सुनील पाठक हैं और यहाँ पर स्पेशल बात क्या है कि ये खुद स्पेशल हैं, तो ये दिव्यांग है, स्पेशली एबल्ड हैं यहाँ पर और ये चंबा से बिलोंग करते हैं। तो अगेन आशाओं भरा सफ़र, सुनील पाठक। नेक्स्ट अगेन हमारी एक जगह न्यूज़ में थी जिसका नाम है मड़ी। मड़ी आपका मनाली में है, इसका लोकेशन पता होना चाहिए। न्यूज़ में ये क्यों थी? क्योंकि यहाँ पर अचानक से टूरिस्ट का जो फ्लक्स है वो बढ़ गया और फिर क्या देखा कि वहाँ पर बेसिक कम्युनिटीज़ ही नहीं हैं। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब बनता है कि यहाँ पर जो फैसिलिटीज़ हैं उनको जो है उनके ऊपर काम करने की ज़रूरत है और टूरिज़्म डिपार्टमेंट आने वाले दिनों पर यहाँ पर इसको टूरिस्ट स्पॉट बनाना चाहेगा, चाहे फिर वो कैंपिंग ट्रेल्स ये हो गया, बेसिक कम्युनिटीज़ जो हैं वो भी यहाँ पर प्रोवाइड की जाएंगी। लेकिन ये न्यूज़ में था। ये आपका गुलाबा और रोहतांग पास के बीच में जैसे एक जगह है, स्पॉट पड़ता है जो काफ़ी ज़्यादा फेमस है और बहुत सारे लोग वहाँ पर रुकते हैं। नेक्स्ट आ गया हमारा himachal pradesh जो स्टेट है, एज अ स्टेट उन्होंने एक यहाँ पर इवेंट रखा, national skiing and snowboard championship. तो ये कहाँ पर रखा गया? ये शेती नाला में रखा गया जो आपका लाहौल वैली में है। तो बस ये लोकेशन के लिए ही इसको न्यूज़ में डाला गया है कि शेती नाला कहाँ है, वो है आपका लाहौल वैली में। Again Lahaul valley, Kangra valley, Spiti valley, इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जा सकता है। तो यहाँ पर इसको क्यों रखा गया होगा? ऑब्वियसली हम लाहौल को विंटर स्पोर्ट्स के लिए नेशनल और इंटरनेशनल लेवल पर रेडी करना चाहते हैं। एक, एक कह सकते हैं कि विंटर्स में जब भी कोई एक इंटरनेशनल इवेंट करना हो तो हमारे दिमाग में क्या आए? लाहौल आए। यानी कि जिसने भी इवेंट करवाना है <laughs> उसके दिमाग में क्या है? लाहौल आए। इसी के लिए हम उसको यहाँ पर रेडी कर रहे हैं और ये आपका national skiing and snowboard championship यहाँ पर ऑर्गेनाइज किया गया।
नेक्स्ट आती है हमारी अगेन, इसमें छोटी छोटी बुक्स हैं आपकी बहुत सारी, हैंड बुक्स ऑन काल चक्र जो आपके शेरब धारगे ने लिखी हैं। Pronunciation, sorry for the pronunciation. तो यहाँ पर इसको आपके जो लॉन्च किया वो किया शिक्योंग पेनपा सेरिंग ने। ये आपके कौन, सिक्योंग जो है एक टाइटल है बेसिकली जो पॉलिटिकल लीडर को दिया जाता है सेंट्रल तिब्बतियन एडमिनिस्ट्रेशन के, ठीक है। तो उन्होंने यहाँ पर ये किया और ये again it's the compilation of a lot of things, जैसे कि एक तो आ गया आपका तिब्बत का कल्चर और रिलीजन, एक हो गया आपका तिब्बत का कल्चर रिलीजन, दूसरा हो गया जो दलाई लामा है अभी, उनका नाम क्या है, उनका नाम है जी टेंजिन ग्यात्सो। तो उनको बहुत छोटी उम्र में, सोलह साल की उम्र में उनको ये पॉलिटिकल जो जिम्मेवारियां हैं ये लेनी पड़ी थी और उसके बाद में जो उनका स्ट्रगल रहा है वो इसमें कालचक्रा बुक्स में लिखा गया है। तीसरा जो है बहुत सारे tradition, teachings of cosmology, theology, philosophy, medicine, yoga, almost सारी की सारी चीज़ें, तो उन सब का मेंशन इस इन बुक्स में किया गया है। इनके राइटर का नाम आपको पता होना चाहिए, Sherab Dhargye. So the last one is director and chairperson of S G V N foundation Geeta Kapoor, उनको यहाँ पर अवार्ड दिया गया। अगेन एस जी वी एन के बारे में मैंने आपको बताया था, सतलुज जल विद्युत निगम एक पी एस यू है, बहुत बड़े स्तर पर काम करता है और अवार्ड्स में हमने पढ़ा था बहुत सारे अवार्ड्स, गवर्नेंस से लेके स्वच्छता तक ऑलमोस्ट सारे इनको मिले हैं। अब यहाँ पर इसी फाउंडेशन को आपके सी I D C Vishwakarma awards भी दिए गए दो कैटेगरीज में, तो कैटेगरीज याद रहनी चाहिए, कोरोना वॉरियर्स अवार्ड और पार्टनर्स इन प्रोग्रेस अवार्ड। उसके अलावा इनकी जो डायरेक्टर हैं गीता कपूर, उनको भी ऑनर किया गया chairman's commendation trophy in individual capacity, यानी कि इंडिविजुअल कैपेसिटी में इन्होंने अच्छा परफॉर्म किया गया है, इसलिए इनको यहाँ पर दिया गया। So that is it for today. I hope आपको ये हेल्प करेगा। रिवाइज करना है, पीडीएफ डाउनलोड करनी है, उसके अलावा अलग से एक लिस्ट बना के सामने चिपका लेनी है एग्जाम तक, ताकि ये वो वाली चीज़ें हैं जो रिपीटेशन से आपके दिमाग में रहेंगी। ठीक है जी, all the very best and then I will see you in the next video.